हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर और मेरे क्लास में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज मैं आप लोगों के आग्रह पर दीपदान एकांकी की समीक्षा को लेकर उपस्थित हूं। तो प्रश्न है, एकांकी कला के तत्वों के आधार पर एकांकी की समीक्षा कीजिए। एकांकी कला के जितने तत्व हैं उनमें से कुछ तत्व से संबंधित वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक को क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। जैसे कि दीपदान एकांकी की कथावस्तु, दीपदान एकांकी का उद्देश्य, दीपदान एकांकी के पात्र या चरित्र चित्रण के अंतर्गत पन्ना का चरित्र चित्रण, दीपदान एकांकी के शीर्षक के औचित्य पर प्रकाश डालिए। इन विषयों से संबंधित वीडियो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो आपसे यह अनुरोध है कि आप चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें ताकि आने वाले हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिल सके। दीपदान डॉक्टर रामकुमार वर्मा एकांकी के तत्वों के आधार पर दीपदान एकांकी की समीक्षा। डॉक्टर रामकुमार वर्मा द्वारा रचित दीपदान एक ऐतिहासिक एकांकी है जिसमें खींची जाति की एक दासी पन्ना के अभूतपूर्व त्याग और बलिदान को मार्मिक रूप में दिखलाया गया है। एकांकी के कई तत्व होते हैं। एकांकी के कई तत्व होते हैं। देखिए, पहला कथा वस्तु, दूसरा पात्र या चरित्र, तीसरा संवाद या कथोपकथन, चौथा शीर्षक, पांचवा संकलन त्रय, छठा रंगमंचन या अभिनेता, सातवां भाषा शैली, आठवां उद्देश्य। तो अब चलिए मैं इन तत्वों की अलग-अलग समीक्षा करती हूँ। अब हम अलग-अलग तत्वों की समीक्षा दीपदान एकांकी के आधार पर करेंगे। तो यहाँ पर दीपदान के आधार पर एकांकी के तत्वों की समीक्षा होगी। परीक्षा में किसी भी एकांकी की समीक्षा पूछी जा सकती है, तो आप ऐसे ही पॉइंट बना करके उसकी समीक्षा करेंगे। कथा वस्तु, दीपदान एकांकी की कथा राजपूताने के इतिहास से संबद्ध है। इसमें कथा का क्षेत्र विस्तृत न होकर लघु है। राजस्थान का इतिहास शौर्य, पराक्रम, त्याग और बलिदान की घटनाओं से ओतप्रोत है। इसकी कथा खींची जाति की पन्ना के त्याग व बलिदान की कथा है, जिन्होंने चित्तौड़ राजवंश के कुल दीपक कुंवर उदय सिंह की प्राण रक्षा के लिए अपने पुत्र चंदन को दुष्ट बनवीर के रक्त रंजित तलवार के नीचे सुला दिया। यहाँ पर दीपदान एकांकी कथा को बहुत ही संक्षिप्त रूप से प्रस्तुत किया गया है, लेकिन यदि प्रश्न परीक्षा में दीपदान एकांकी के कथा वस्तु को लिखिए यह होगा तो आपको इससे थोड़ा विस्तृत उत्तर लिखना होगा। तो आप मेरे चैनल पर अपलोड वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि वहाँ पर दीपदान एकांकी के सारांश या कथा वस्तु से संबंधित जो वीडियो है वहाँ पर इसी कथा को थोड़ी विस्तृत रूप से बतलाई गई है।
लेकिन यहाँ पर आपको आठ पॉइंट डिस्कस करना है, यानी आठ पॉइंट के बारे में लिखना है, इसलिए आपको थोड़ा संक्षिप्त लिखना होगा। इतिहास की सच्चाई को एकांकीकार ने अत्यंत कलात्मक ढंग से प्रस्तुत किया है। पात्र या चरित्र। दीपदान एकांकी की प्रमुख पात्र धायमा पन्ना है। बनवीर को इस एकांकी में बनवीर को इस एकांकी में खलनायक के रूप में प्रस्तुत किया गया है। अन्य पात्र भी हैं, कौन कौन से हैं देखिए, जैसे सोना, कुंवर उदय सिंह, चंदन, कीरतबारी, सामली इत्यादि। तो आप समझ गए कि प्रमुख पात्र कौन है, पन्ना है। खलनायक कौन है, बनवीर है, जो अत्यंत दुष्ट प्रकृति का है। इसके अतिरिक्त अन्य गौण पात्र भी हैं। तो अब चलिए इनमें से कुछ पात्र का मैं चरित्र चित्रण आप लोगों को बताती हूँ। धाय माँ पन्ना दीपदान एकांकी के केंद्र में है। सारी घटनाएं उसके इर्द गिर्द घूमती हैं। जिस तरह से एकांकी की कथा के केंद्र में पन्ना धाय माँ है, ठीक उसी तरह से कुंवर उदय सिंह भी है। सारी घटनाएं उसके इर्द गिर्द घूमती हैं। वह एक भव्य और गौरवशाली नारी चरित्र के रूप में चित्रित है। पन्ना के चरित्र में दया, ममता, उदारता, त्याग, वीरता, धैर्य, साहस, देश प्रेम, संतोष, स्थिरता, सहनशीलता और दृढ़ कर्म शक्ति जैसे गुणों का समावेश है, जो आज भी नारी जाति के लिए प्रेरणा स्वरूप है। यहाँ पर मैंने पन्ना के चरित्र के कुछ गुणों को बतलाया है, परंतु परीक्षा में पन्ना के चरित्र चित्रण से संबंधित एक प्रश्न अलग से भी पूछा जा सकता है। तो आप वहाँ पर पन्ना के चारित्रिक गुणों को अलग-अलग पॉइंट बनाकर लिखेंगे। इस विषय से संबंधित जो एक वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, आप वहाँ भी एक बार देख लें ताकि पन्ना का चरित्र जो है आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए। दीपदान एकांकी में खलनायक के रूप में बनवीर के चरित्र को उभारा गया है। बनवीर प्रपंची व दुष्चरित्र है। वह उच्चाकांक्षा युक्त सिंहासन पर बैठने की आकांक्षा से महाराज विक्रमादित्य की हत्या कर देता है। चित्तौड़ के सैनिकों को अपने में मिलाकर कुंवर उदय सिंह की हत्या कर चित्तौड़ के सिंहासन पर आसीन होना चाहता है, परंतु धाय माँ पन्ना के कारण वह कुंवर उदय सिंह के हत्या के प्रयास में धाय माँ पन्ना के पुत्र चंदन की हत्या कर देता है। अब देखिए कुंवर उदय सिंह को। कुंवर उदय सिंह दीपदान एकांकी का प्रमुख पात्र है क्योंकि वह कथा के केंद्र में है। वह चित्तौड़ के स्वर्गीय राणा सांगा का पुत्र तथा चित्तौड़ का उत्तराधिकारी है। एक प्रमुख पात्र चंदन है जो पन्ना अर्थात धाई माँ का पुत्र है। वह अत्यंत मासूम, मातृभक्त तथा हृदय से वीर है। वह कुंवर उदय सिंह का हम उम्र है और उसका पालन पोषण महल में कुंवर उदय सिंह के साथ होता है। सोना, कीरतबारी और सामली गौण पात्र है।
संवाद या कथोपकथन। दीपदान एकांकी के कथोपकथन पात्रों के चरित्र के अनुकूल कथा को गति प्रदान करने वाले, प्रभावी, सशक्त व महत्वपूर्ण है। एकांकीकार को अपनी ओर से कुछ भी कहना नहीं पड़ा है। यह आपके लिए ज़रूरी है कि आप इस बात को जानें कि एकांकी का प्राण तत्व कहिए या एक महत्वपूर्ण तत्व कहिए, जो क्या है, वह कथोपकथन है या संवाद है। यहाँ पर पात्र अपने बातचीत के द्वारा, अपने संवाद के द्वारा कथा को आगे बढ़ाते हैं। आने वाले समय में कौन सी घटना घटित होगी या बीते समय में कौन सी घटना घटित हो चुकी है, इसकी सूचना हमें पात्रों के आपसी संवाद या कथोपकथन से ही प्राप्त होती है। तो इसलिए एकांकी में कथोपकथन या संवाद का विशेष महत्व होता है। एक उदाहरण देख लें। तो एक उदाहरण से इसे समझिए, क्योंकि बहुत सारे संवादों की योजना जो है इस एकांकी में हुई है। अपने पुत्र चंदन को बलिदान कर देने का निर्णय सामली व पन्ना के संवाद से पता चलता है। यहाँ पर जो संवाद की योजना की गई है, इससे, इसे पढ़ करके आप समझ सकते हैं कि पन्ना ने कुंवर उदय सिंह को बचाने के लिए क्या निर्णय लिया है। देखिए, सामली किसी तरह बनवीर को धोखा नहीं दे सकती, पन्ना दे सकती हूँ। सामली किस तरह? पन्ना, कुंवर जी की सैया पर किसी और को सुला दूंगी, वह क्रोध से अंधा रहेगा ही, पहचान भी नहीं सकेगा कि कौन सोया है। सामली, तो कुंवर जी की सैया पर किसे सुला दोगी? पन्ना, किसे सुला दूंगी? सोचकर। सामली, मेरे हृदय पर वज्र गिर रहा है, मेरी आंखों में प्रलय का बादल घुमड़ रहा है, मेरे शरीर के एक एक रोम पर बिजली तड़प रही है। सामली, धाय माँ संभल जाओ, ऐसी बातें ना कहो, कुंवर की सैया पर। पन्ना, सुला दूंगी उसी को, उसी को सुला दूंगी जो मेरी आंखों का तारा है, चंदन। चंदन को सुला दूंगी। सामली, सिसकियाँ, चंदन को सुला दूंगी, उस नन्हे से लाल को हत्यारे के तलवार के नीचे रख दूंगी, कह दूंगी इसके नन्हे से कलेजे पर हल्की सी चोट करना, बेचारा अभी बालक है, भीषण प्रहार से मेरा लाल चौंक उठेगा। तो यहाँ पर सामली और पन्ना के संवाद के माध्यम से यह पता चलता है कि बनवीर कुंवर उदय सिंह की हत्या करना चाहता है और वह कुंवर उदय सिंह की हत्या करने आ रहा है। ऐसे में धाय माँ पन्ना कुंवर उदय सिंह के प्राणों को बचाने के लिए क्या निर्णय लेने वाली है? तो पन्ना धाय माँ ने निर्णय लिया है कि वह कुंवर उदय सिंह के स्थान पर अपने पुत्र चंदन का बलिदान देगी। और किस तरह से देगी इसकी सूचना यहाँ पर मिलती है। तो इसलिए एकांकी में कथोपकथन का विशेष महत्व है, क्योंकि कथोपकथन या संवाद के द्वारा ही एकांकी कथा हमारे सामने स्पष्ट होती जाती है। अगला पॉइंट है शीर्षक। किसी भी रचना का शीर्षक संक्षिप्त, रोचक, आकर्षक, कुतूहलवर्धक तथा विषय से संबंधित होना चाहिए। दीपदान एकांकी का शीर्षक दो शब्दों से बना है, दीप जोड़ दान। इस शब्द का प्रयोग एकांकी में कई जगहों पर किया गया है। तो परीक्षा में शीर्षक के औचित्य पर प्रश्न पूछे जाते हैं। एकांकी से ही प्रश्न पूछे जाएंगे ऐसा नहीं है, किसी भी कहानी के शीर्षक के औचित्य पर भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो एक सफल शीर्षक की क्या विशेषता होती है, इसे आपको जानना चाहिए। और शीर्षक की सार्थकता से संबंधित बहुत से वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है, आप उस वीडियो को अवश्य देखें। और दीपदान शीर्षक के औचित्य पर विचार कीजिए, इस प्रश्न के उत्तर से संबंधित एक अलग वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है, उसे आप जरूर देखें। तो एकांकी में हम देखते हैं कि दीपदान शब्द का प्रयोग कई बार हुआ है। रावलपुत्री सोना दीपदान उत्सव के बारे में बतलाती है कि तुलजा भवानी की पूजा में लड़कियां कुंड में दीपदान करके नाच रही है। यहाँ पर दीपदान का सरल अर्थ में प्रयोग हुआ है। तो सबसे पहले देखते हैं सोना जो रावलपुत्री है वह दीपदान उत्सव के बारे में बताती है कि तुलजा भवानी के सामने लड़कियां क्या कर रही है, कुंड में दीप का दान कर रही है। यहाँ पर दीपदान का अर्थ होता है दीपक का पानी में बहा देना। जैसा कि आप लोगों ने भी देखा होगा कि छठ पूजा में या किसी अन्य पूजा में जब हम नदी तालाब जाते हैं, वहाँ पर भी हम सभी क्या करते हैं, पान के पत्ते पर कपूर जला करके उसे पानी में बहा देते हैं। यह भी दीपदान है। दूसरी बार पन्ना धाय ने अपने पुत्र चंदन को कुंवर उदय सिंह की सैया पर सुलाकर कहती है, आज मैंने भी दीपदान किया। यहाँ पर दीप अर्थात पन्ना के हृदय का दीपक उनका पुत्र चंदन है, जिसका देशभक्ति स्वामी भक्ति के लिए पन्ना बलिदान देती है। तो यहाँ हृदय का दीप यानी हृदय का हृदय का प्राण, हृदय का दीपक अर्थात हृदय का प्राण। तीसरी बार दीपदान शब्द का प्रयोग दासी पुत्र बनवीर करता है। जब वह कुंवर उदय सिंह के धोखे में चंदन की हत्या करता है, तब वह कहता है, मैं भी यमराज को इस दीपक का दान करूंगा, यह मेरा दीपदान है। यहाँ दीपदान का मतलब कुंवर उदय सिंह के प्राण रूपी दीप के दान से है। अतः प्रत्येक दृष्टि से दीपदान शीर्षक सफल, सार्थक तथा उपयुक्त है। तो आप लोगों ने देखा कि किस तरह से दीपदान शब्द का प्रयोग कई बार तो हुआ ही है, लेकिन तीन बार दीपदान शब्द का प्रयोग तीन तरह से अलग अलग अर्थ में हुआ है। जैसे पहले अर्थ में दीपदान उत्सव के बारे में बतलाया गया है, दूसरे में पन्ना ने जो अपने पुत्र चंदन का बलिदान दिया उससे संबंधित है, तीसरी बार जब बनवीर उदय सिंह की हत्या करने आता है और धोखे से चूंकि चंदन की हत्या करता है, लेकिन वो क्या समझता है कि उसने तो कुंवर उदय सिंह की हत्या की, इसलिए वह कहता है कि आज मैंने भी दीपदान किया। अगला तत्व क्या है? संकलन त्रय। काल, स्थान व कार्य की एकता को संकलन त्रय कहा जाता है। इसे आप हमेशा याद रखें कि ऐसे भी आपसे पूछा जा सकता है कि संकलन त्रय किसे कहते हैं, तो आप यही कहेंगे काल, स्थान व कार्य की एकता को संकलन त्रय कहा जाता है। दीपदान में ऐतिहासिक वातावरण को पूर्ण रूप से प्रस्तुत किया गया है। एकांकी की सारी घटनाएं व क्रियाकलाप को एक स्थान पर एक ही अंक व दृश्य में सफलता के साथ प्रस्तुत किया गया है। तो संकलन त्रय की दृष्टि से भी यह एकांकी सफल है। अब है रंगमंचन या अभिनेता। दीपदान एकांकी आकार में छोटा है, इसमें एक ही अंक और एक ही दृश्य है। दीपदान एकांकी में इसके सफल रंगमंचन के लिए वर्मा जी ने यथास्थान रंगमंच संबंधी निर्देश दिए हैं। रंगमंच की साज सज्जा, महल के कक्ष की सजावट के साथ साथ पात्रों की वेशभूषा, भाव मुद्राओं का भी उल्लेख या निर्देश दिया गया है। कम से कम 40 मिनट में यह एकांकी खेला जा सकता है। रंग संकेतों का उल्लेख करके वर्मा जी ने इसकी अभिनयता को सरल, सफल बना दिया है। यानी एक एकांकी की सफलता कब है? जब उसका रंगमंचन हो। तो इस दृष्टि से दीपदान एकांकी सफल है, क्योंकि इस एकांकी में एकांकीकार ने हर तरह के निर्देश दिए हैं। महल की सजावट कैसी हो, कक्ष की सजावट कैसी हो, सबकी वेशभूषा कैसी हो, उनकी भाव मुद्राओं का भी उल्लेख किया गया है। अब अगला तत्व है भाषा शैली। दीपदान एकांकी की भाषा सरल, सुबोध, प्रभावपूर्ण, शब्द लालित्य युक्त है। भाषा पात्रोनुकूल है। भावों की भव्यता से भाषा में गति प्रवाह आ गई है, यानी भाषा की दृष्टि से भी यह एकांकी सफल है। अब उद्देश्य, तो यहाँ पर बहुत ही संक्षिप्त रूप से उद्देश्य लिखा गया है। अगर आप विस्तृत रूप से उद्देश्य के बारे में जानना चाहते हैं तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहाँ पर उद्देश्य से संबंधित जो वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है उसका लिंक दे दिया गया है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। दीपदान एकांकी का उद्देश्य है त्याग और बलिदान का व्यापक आदर्श उपस्थित करना। पन्ना धाय के माध्यम से वर्मा जी ने भारतीय इतिहास के गौरवमय स्वरूप को प्रस्तुत किया है। देशभक्ति के समक्ष राज्य सत्ता का महत्व नगण्य है। इस प्रकार दीपदान एकांकी का उद्देश्य है भारतीय नारी के त्याग और बलिदान के आदर्श की अभिव्यक्ति। तो इस तरह से मैंने एकांकी कला के तत्वों के आधार पर दीपदान एकांकी की समीक्षा को प्रस्तुत किया है। तो उम्मीद करती हूँ यह विषय आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा।
वीडियो को लाइक करें, सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में शेयर जरूर करें। एक नए विषय के साथ आपसे पुनः मुलाकात होगी। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ हैं। धन्यवाद।